नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Cric Akash। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, क्रिकेट के खेल को जितना धैर्य और संयम के साथ खेला जाए उतना ही अच्छा होता है, पर विश्व में कुछ ऐसे भी बल्लेबाज हैं जो धैर्य और संयम के बिना तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं। आज के न्यूज़ में हम आपको तीन ऐसे ही खिलाड़ियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने टेस्ट मैच में लगातार चार गेंदों में चार छक्के लगाए हैं। टेस्ट मैच में लगातार चार गेंदों में चार छक्के लगाने वाले खिलाड़ियों की लिस्ट में दक्षिण अफ्रीका के एबी डिविलियर्स का नाम भी आता है। उन्होंने साल 2009 में केपटाउन में ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध खेले गए एक टेस्ट मैच के दौरान लगातार चार गेंदों में चार छक्के लगाए थे। बता दें कि उस दौरान एबी डिविलियर्स ने एक सौ छियानवे गेंदों में एक सौ तिरसठ रन बनाए थे। इस लिस्ट में पाकिस्तान के खतरनाक खिलाड़ी शाहिद अफरीदी का नाम भी आता है। शाहिद अफरीदी ने साल 2006 में भारत के विरुद्ध लाहौर में खेले गए एक टेस्ट मैच के दौरान हरभजन सिंह के एक ओवर में लगातार चार छक्के लगाए थे। बता दें कि उस दौरान शाहिद अफरीदी ने 80 गेंदों पर 103 रन की तूफानी पारी खेली थी। और इस लिस्ट में आखिरी नाम है भारत के भूतपूर्व खिलाड़ी कपिल देव का। उन्होंने इंग्लैंड के विरुद्ध 1990 में खेले गए एक टेस्ट मैच के दौरान इंग्लैंड के एडी हेमिंग्स की एक ओवर में लगातार चार छक्के लगाए थे। बता दें कि उस दौरान कपिल देव ने सड़सठ रनों की पारी खेली थी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक के बटन को दबाना ना भूलें और आगे ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहें Cric Akash के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।